अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, प्रीवियस वीडियो में हमने करंट ईयर के गोशवारे सबमिट करना सीखे थे। आज की वीडियो में हम 181 फॉर्म को फिल करना सीखेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो गाइस बढ़ते हैं अपनी वीडियो की टॉपिक की तरफ। तो आपने FBR की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है। यहाँ आने के बाद आपने थोड़ा नीचे की तरफ आना है। तो ये जो रेड बॉक्स आपको बना नज़र आ रहा है, ठीक है, तो सेकंड नंबर पे लिखा है इनकम टैक्स, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। देन ये पेज आपके सामने आएगा, पॉपअप को यहाँ से रिमूव करते हैं और उसके बाद यहाँ पर आपने अपनी रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड लिखकर लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। तो गाइस देन आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर मैं आपको एक बात मेंशन कर दूँ कि ये पूरी आपने वीडियो लाजमी देखनी है। पिछले जो आठ पार्ट आप मेरे देख चुके हैं, किसी भी वीडियो में मैंने आपको ये नहीं बोला कि आपने पूरी वीडियो देखनी है। ये सिर्फ आपको इसलिए बोल रहा हूँ कि जो आप यूट्यूब के ऊपर वीडियोस वगैरह देख रहे हैं 181 फॉर्म की, और लोगों ने, यूट्यूबर्स ने जो आपकी कन्फ्यूजन फैलाई हुई है, ठीक है, तो आपको इस वजह से कह रहा हूँ कि अगर आप पूरी वीडियो देख लेंगे तो ही आपको बात समझ में आ जाएगी और आपकी कन्फ्यूजन ख़त्म हो जाएगी। बाकी आपकी मर्ज़ी है, अगर किसी भी जगह आप स्किप करना चाहें कर सकते हैं, मुझे कोई इशू नहीं है। मेरा तो जैसे ही आपने क्लिक किया ना वीडियो के ऊपर, तो मुझे जो इनकम मिलनी थी वो तो मिल चुकी है। उसके बाद आप वीडियो देखें या ना देखें, अगर आपने अपनी कन्फ्यूजन ख़त्म करनी है 181 फॉर्म की तो ये पूरी वीडियो आपको देखनी पड़ेगी। तो गाइज़ यहाँ पर अगर आप नीचे देखें, इनबॉक्स है, ड्राफ्ट है, ठीक है, आउटबॉक्स है, उसके बाद कंप्लीट टास्क है, ठीक है। तो आपका जो 181 फॉर्म है ना वो कंप्लीट टास्क में मौजूद है। ये फॉर्म वगैरह मैं आपको बाद में दिखाता हूँ, पहले मैं आपको ये दिखा देता हूँ कि आप जो यूट्यूब की वीडियोस वगैरह देखते हैं उनमें बताया जाता है कि आपने क्या करना है। ये ऊपर अगर आप नुक्कड़ पर देखें तो रजिस्ट्रेशन लिखा है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर 181 फॉर्म आपके सामने आ चुका है, ठीक है, तो आपने इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपने ईयर सेलेक्ट करना है। तो ईयर के अंदर मैं फ़िलहाल 2024 लिखता हूँ, बल्कि 24 नहीं मैं 23 कर देता हूँ, क्योंकि 24 का तो ऑलरेडी ऑटो के ऊपर क्रिएट है, अगर आपने मेरी तमाम पिछली वीडियोस वगैरह देखी हैं, ठीक है। 2023 सेलेक्ट करने के बाद आपने कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है, तो आपके पास जो है वो फॉर्म ओपन हो जाएगा। मेरे ख्याल में अगर आप ये मेथड यूज़ ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। आपकी प्रोफाइल जब ऑटो के ऊपर अपडेट हो रही है तो आपको एक नया पंगा लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ऑटो के ऊपर कैसे अपडेट हो रही है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो अगर आपने मेरा पार्ट नंबर तीन देखा हुआ है वीडियोस का, तो अगर नहीं देखा तो वो देख लें। तो बहरहाल हम होम पर चलते हैं पहले। तो यहाँ पर जो है वो कंप्लीट टास्क के ऊपर जो है वो आपने क्लिक करना है। तो मैं आपको जो 181 फॉर्म है ना सबसे पहले वो दिखा देता हूँ, ठीक है। ऑटो के ऊपर क्रिएट हुआ हुआ है, ये देखें 181 फॉर्म। तो मैं थोड़ा इसको ऊपर करता हूँ, ये देखें। तो ऑटो के ऊपर क्रिएट इसलिए हुआ है कि जो आपकी प्रोफाइल है, जो भी आप वहाँ पर लिखते हैं, अपडेट करते हैं, तो यहाँ पर 181 फॉर्म आपके पास खुद ब खुद क्रिएट हो जाता है। जब आपके पास क्रिएट हो जाता है तो आपको क्या ज़रूरत है दोबारा से एक नए सिरे से क्रिएट करने की, ठीक है। यहाँ पर जो भी क्रिएट होगा वो ऑटो के ऊपर क्रिएट होगा और अपडेटेड होगा, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर के क्या आपको क्रिएट करके क्या ज़रूरत है? कोई ज़रूरत नहीं है मेरी नज़र में, क्योंकि आपको हमेशा अपडेटेड ही रहना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको जो है सबसे पहले फॉर्म ओपन करके दिखा देता हूँ, ये आप देख लें। अभी 2024 जनवरी चल रहा है तो ये ऑटो के ऊपर दे रहे हैं। तो आप इस आइस के ऊपर अगर क्लिक करेंगे तो ये व्यू लिखा हुआ है, इसके ऊपर भी आप क्लिक करके व्यू करके देख सकते हैं। इसके अलावा आप डबल टैप करके भी इसको व्यू करके देख सकते हैं, ठीक है। तो दोनों 181 फॉर्म के ऊपर किसी में भी आप क्लिक कर लें, कोई इशू नहीं है। तो ये कहाँ से आएगा वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जब ये फॉर्म ओपन होगा ना तो आपको कुछ इस तरह से फॉर्म नज़र आएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपकी पर्सनल डिटेल है, उसके बाद प्रॉपर्टी वगैरह है जो आपने घर का एड्रेस ऐड किया था, उसके बाद बिजनेस है, लिंक है, एड्रेस वगैरह है। तो ये जितने भी आपकी मालूमात हैं ये ज़ाती मालूमात हैं। इनमें से वो मालूमात जो कि नादरा के साथ कनेक्टेड हैं, जो आपने अपने शनाख्ती कार्ड के ऊपर लिखवाई हुई थी, ऑटो के ऊपर आ रही हैं, ठीक है, आप उनको चेंज नहीं कर सकते जब तक आप नादरा से चेंज नहीं करवाएंगे, ठीक है। तो आप यहाँ से चेंज नहीं कर सकते। यहाँ से आप जो है अपना मोबाइल नंबर, जीमेल, ये वो छोटी मोटी जो चीज़ें हैं जो आपने बाद में ऐड की हैं वही सिर्फ आप चेंज कर सकते हैं। तो ये कैसे अपडेट होती हैं मैं जो है वो आपको होम पेज पर लेकर चलता हूँ। तो गाइज़ होम पर आने के बाद आपने ऊपर की तरफ जो प्रोफाइल का आपको ऑप्शन नज़र आ रहा है, ठीक है, तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है प्रोफाइल, आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो आपकी प्रोफाइल जो है ये ओपन हो चुकी है। आपकी प्रोफाइल जो है इस टॉपिक के ऊपर मैं कंप्लीट वीडियो बना चुका हूँ, पार्ट नंबर तीन है। अगर आपने वो नहीं देखी तो उसको देख लीजिएगा, आप इसको ईज़िली समझ जाएंगे, ठीक है। 181 Form का जो तल्लक है वो भी आपकी प्रोफाइल के साथ ही है, ठीक है। तो जो कुछ आप यहाँ से चेंज करेंगे ना, वहाँ पर ऑटो के ऊपर 181 Form में आपको वो नज़र आएगा, ठीक है। तो आपने हमेशा जब भी यूज़ करना है यहाँ पर आपने अपनी प्रोफाइल का ही यूज़ करना है। जब आप इसका यूज़ करेंगे, इस्तेमाल इसी का इस्तेमाल करेंगे तो आपका 181 जो फॉर्म है वो हमेशा अपडेटेड रहेगा, ठीक है। आपको ये तमाम चीज़ें दिखाने का, बताने का मकसद सिर्फ यही था ताकि आपको ये समझ आ जाए कि 181 Form यूज़ क्यों होता है। ये सिर्फ़ और सिर्फ आपकी प्रोफाइल को अपडेट करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो आपने अपनी प्रोफाइल को यहीं से अपडेट करना है जो कि आपकी ऑफिशियल प्रोफाइल है, ठीक है। यहाँ से आप जब भी अपनी प्रोफाइल को अपडेट करेंगे तो आपको ईयर सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप हमेशा अपडेटेड ईयर के अंदर ही अपनी प्रोफाइल को अपडेट करेंगे। तो हमेशा जब भी आपने अपनी प्रोफाइल को अपडेट करना होगा यहीं से करना, 181 Form खुद ब खुद बन जाएगा, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है उसकी। तो वो कोई बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। वीडियो के लास्ट पे आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपको मेरी ये काविश पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक लाजमी शेयर कीजिएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।